तो मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज हम फिक्स्ड प्रीपोजिशन पढ़ेंगे जो काफ़ी इम्पोर्टेंट है किसी भी एग्ज़ाम के लिए। तो चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है Katrina is good dash at dancing. तो यहाँ पर क्या होगा प्रीपोजिशन सही है? गुड। यहाँ फिक्स्ड प्रीपोजिशन मतलब कि ये इसका जो जो प्रीपोजिशन यूज़ होगा एक फिक्स्ड है, इसमें कोई सेंस नहीं है कि ये कैसे हुआ, कुछ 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 में है लेकिन सब में कुछ रीज़न नहीं है, बस इसके साथ इस तरह का प्रीपोजिशन फिक्स्ड प्रीपोजिशन इसीलिए नाम दिया गया है, यूज़ होता है। तो चलिए देखते हैं। गुड, गुड के साथ क्या लगेगा? गुड एट भी होता है, गुड इन भी होता है, लेकिन यहाँ पर क्या है, कटरीना इज़ गुड, यहाँ पर डांसिंग क्या है, स्पेसिफाई कर दिया है, तो डांसिंग क्या स्पेसिफाई है। जैसे हम बोले he is good in study, he is good in study की एट स्टडी, तो ही इज़ गुड एट या in study, S T U D I S. तो यहाँ पर यहाँ पर क्या होगा, स्टडीज़ केवल बोल रहा है, तो स्टडीज़ जब होगा तो यहाँ पर इन होगा, एट नहीं होगा। लेकिन जब स्पेसिफाई कर दिया है, स्पेसिफाई है ना डांसिंग, केवल डांसिंग, स्टडी तो कुछ भी हो सकता है, डांसिंग हो सकता है, सिंगिंग हो सकता है, राइटिंग हो सकता है, तो इत्यादि हो सकता है, लेकिन यहाँ पर स्पेसिफाई कर दिया, इसीलिए यहाँ पर यूज क्या होगा, एट होगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला में I have not heard dash him for a long time. Heard, तो यहाँ हेयर्ड फ्रॉम हो सकता है या ऑफ हो सकता है, लेकिन फ्रॉम का सेंस जो, जैसे यहाँ पर क्या क्वेश्चन है, I have not heard him, heard dash him for a long time, मतलब कि लंबे समय से मैं उसके बारे में नहीं सुना। तो यहाँ पर सही ऑप्शन क्या होगा, मतलब किसी heard him for a long time, I have not heard him, तो यहाँ पर हेयर्ड क्या है, वर्ब है। तो यहाँ पर जो प्रीपोजिशन लगता है वर्ब के साथ प्रीपोजिशन लगता है वो फ्रेजल वर्ब कहलाता है, फ्रेजल वर्ब का मीनिंग अलग हो जाता है। तो हेयर्ड फ्रॉम यूज सही होगा यहाँ पर। हेयर्ड फ्रॉम मतलब होता है किसी से लंबे समय से बातचीत नहीं किया है, लेकिन हेयर्ड ऑफ, हेयर्ड ऑफ मतलब मतलब होगा कि मैंने उसके बारे में कई दिनों से नहीं सुना, कुछ नहीं सुना है। लेकिन यहाँ पर क्या क्वेश्चन में I have not heard dash him for a long time, मतलब उससे हम लंबे दिन, बहुत दिनों से बातचीत नहीं किए हैं, तो हेयर्ड फ्रॉम होगा।
अगला में चलते हैं, जैसे देखिए हेयर्ड, अगला क्वेश्चन में देखिएगा यहाँ पर दिया हुआ है I heard dash this event in Mumbai and rushed back to Delhi. तो हेयर्ड यहाँ पर फ्रॉम होगा कि ऑफ होगा? तो यहाँ ऑफ होगा। क्यों? यहाँ थिंग्स के बारे में हम उसके किसी थिंग्स के बारे में कई दिनों से नहीं सुना। तो यहाँ पर क्या लिख रहा है, I heard of this event in Mumbai, मतलब इस इस इवेंट घटना को कहाँ मुंबई में हियर्ड किए थे, मतलब सुने थे, रस्ट बैक टू दिल्ली। तो यहाँ हेयर्ड ऑफ का यूज होगा जब हम थिंग्स के बारे में कई दिनों से नहीं सुने हैं, उसके बारे में यदि पता चला तो हम हियर्ड ऑफ लगाएंगे। और फ्रॉम लगाएंगे जब किसी व्यक्ति से, बाय व्यक्ति से हो रहा है तब फ्रॉम लगाएंगे। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अगला है you can't infer, infer यहाँ पर पहला में क्या था, पहला में यहाँ पर लिख देते हैं एट, फिर सेकंड में फ्रॉम था, थर्ड में ऑफ था, चौथा में अब देखते हैं, फोर में देखते हैं you can't infer anything dash his, dash his, तो you can't infer him, can't infer, infer के साथ क्या लगता है, फ्रॉम लगता है। इन्फर के साथ, कंक्लूड के साथ, डिराइव के साथ, ये फिक्स्ड प्रपोजिशन है, फ्रॉम यहाँ लगेगा। इन्फर के साथ इन्फर, कंक्लूड और ये डिराइव इत्यादि, ये सब के साथ क्या लगता है, फ्रॉम लगता है प्रीपोजिशन। चलिए हम बोल दिए, लिख लीजिएगा, मतलब कि यहाँ पर हम लिख इन्फर, इन्फर हुआ, फिर कंक्लूड हुआ, C O N C L U D conclude, conclude इत्यादि, ये सब के साथ क्या लगता है, फ्रॉम लगता है। कंक्लूड हुआ, फिर डिराइव, जैसे क्वेश्चन को क्या करते हैं, प्रॉब्लम को डिराइव, कोई कोई प्रॉब्लम में डिराइव करने का रहता नहीं, इस उनके साथ फ्रॉम लगता है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Wise person have insight dash the reality for his of his life. तो इनसाइट मतलब क्या होता है, किसी मतलब कि जो बाईस पर्सन होते हैं उसकी क्या होता है, कोई चीज़ को समझने की क्षमता उसमें हो जाती है। जैसे बुजुर्ग आदमी होते हैं तो उनमें क्या होता है कि किसी चीज़ को चीज़ को समझने की क्षमता हो जाती है। तो यहाँ इनसाइट इनटू हो जाएगा प्रीपोजिशन। चलिए अब अगले चलते हैं। Sara is wanting dash common sense. तो वांटिंग यहाँ पर क्या होगा, सही ऑप्शन इन हो जाएगा प्रीपोजिशन। क्यों, क्या क्या वांटिंग क्या लैकिंग के सेंस में हो रहा है, क्योंकि लैकिंग के सेंस में जब यूज होता है तो उसके साथ इन प्रपोजिशन लगता है, ठीक ना। इस सारा इस वांटिंग मतलब उसमें कॉमन सेंस की कमी है, लैकिंग है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अगला में है हिंदू जब यहाँ पर वांटिंग, इसको थोड़ा और डिटेल कर दें, यहाँ पर वांटिंग क्या है, वर्ब के सेंस में यूज हुआ है। जब नॉन के सेंस में यूज होगा तो यहाँ पर ऑफ लगेगा वांटिंग के साथ, लेकिन यहाँ पर वर्ब के सेंस में यूज हुआ, इसीलिए यहाँ पर हम क्या लगाएँ, हम्म, यहाँ पर सही सही PREPOSITION होगा wanting in, wanting in common sense. अगला क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Hindu believes in many rituals to ward the evil, ward the evil, ward के साथ ऑफ लगता है, वार्ड ऑफ मतलब छुटकारा पाना, W R D ward off, या बोलते हैं rid of, R I D rid of, rid of मतलब ही छुटकारा पाना ही होता है। तो यहाँ सही PREPOSITION क्या होगा, ऑफ होगा। अगला, अगले में चलते हैं। Sheetal earned dash the return to his own home, Sheetal earn dash the return, तो यहाँ पर सही अर्न मतलब यहाँ होता है तीव्र इच्छा, तो अर्न के साथ फोर भी लगता है, अर्न के साथ क्या लगता है, फोर लगता है, डिसायर फोर लगता है, लॉन्ग्ड फोर लगता है, पेनिड फोर, मतलब जिसमें तीव्र इच्छा हो उसके साथ क्या लगता है, फोर लगता है। तो अर्न के साथ भी फोर लगा, थर्स्ट के साथ फोर लगा, जैसे प्यास की बहुत इच्छा है तो वहाँ पर क्या लगाएँगे, फोर लगाएँगे। तो इसका सही ऑप्शन क्या होगा, फोर लगेगा। अगला में चलते हैं। The police are inquiring, inquiring के साथ सीधे से into, into the case, into the investigation के साथ इंटू नहीं लगता है, लेकिन इंक्वायरी के साथ क्या लगता है, इंटू लगता है। तो इसका सही PREPOSITION क्या होगा, इंटू होगा, इंक्वायरिंग इंटू। डॉन, अगला में चलते हैं। डोंट इंटरफेयर, इंटरफेयर के साथ अगला में क्या होगा, don't interfere in my private affair. जब इंटरफेयर के साथ प्राइवेट होगा तो वहाँ पर क्या होगा, इन लगेगा। जब प्राइवेट अफेयर्स को इंटरफेयर करेंगे तो वहाँ पर क्या करेंगे, इन लगाएँगे। यहाँ पर इंटरफेयर। अगला में चलते हैं। Refrain from, refrain from interfering, interfering dash the course of justice. तो इसका सही PREPOSITION क्या होगा, रेफ्रेन के साथ क्या लगता है, रेफ्रेन के साथ फ्रॉम लगता है, ये तो हम लोग जानते हैं। तो यहाँ पर refrain from interfering with the course, यहाँ सही PREPOSITION क्या होगा, with the course. In interfere, यहाँ पर इंटरफेयर क्या प्राइवेट के सेंस में था, इसीलिए यहाँ पर इन लगा, लेकिन यहाँ पर क्या था, इंटरफेयरिंग विथ, यहाँ हिंडर के सेंस में यूज़ कर रहे हैं। जब हम प्राइवेट के सेंस में यूज करेंगे इंटरफेयर को तो यहाँ पर PREPOSITION इन लगता है। जब refrain from interfering the course of justice, तब यहाँ पर इंटरफेयरिंग को हम हिंडर के सेंस में लगाएँगे तो विथ लगेगा। चलिए आगे देखते हैं।
अगला में है ही इंट्रोड्यूड, क्या है ही इंट्रूड यहाँ dash the room but was turn out. तो जब इंट्रूड के साथ यहाँ क्या लगेगा, इंटू लगा। क्यों लगा? क्योंकि आप फोर्सफुली, इंट्रूड मतलब क्या होता है, forcefully entered into the room, किसी रूम में गया। तो इंट्रूड के साथ ऑन या अपॉन कब लगता है, जब प्राइवेसी के रिलेटेड हो। लेकिन यहाँ पर क्या है, इन, इनटू द मतलब कि फोर्सली गया उसके रूम में, intrude into the room but was turn out मतलब उसको बाहर निकाल दिया, तो यहाँ पर इनटू लग जाएगा। इसी तरह के और भी PREPOSITION देखने के लिए और भी वर्ड मीनिंग भी देखने के लिए मेरे यूट्यूब चैनल पर आएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद आप सभी को। तो यहाँ पर एक इसको दे, दे, देते हैं। तो चलिए हम आगे अगले, अगले वीडियो में भी और बनाएंगे। थैंक्स देखने के लिए वीडियो।